तो आप सबका स्वागत है शो टाइम पर। आज एक्सप्लेन करने जा रहे हैं लेगेसीज का सीजन 4 का एपिसोड नंबर 12। तो चलिए शुरू करते हैं। और गाइस शुरू करने से पहले वीडियो पे ज्यादा से ज्यादा लाइक करना, क्योंकि जैसे ही एपिसोड रिलीज होगा मैं आपके लिए लेकर आऊंगा लेगेसीज के। और टीन वुल्फ सीरीज चलने लग रही है तो उसको भी जाके देखें। और अब शुरू करते हैं इस वीडियो को अपने स्पॉन्सर के साथ में, जो है G N B live. Guys अगर आपको मिमिक्री पसंद है, कॉमेडी पसंद है या पसंद है लाइव स्ट्रीम्स, तो प्लीज लिंक इन द डिस्क्रिप्शन है चैनल जीएनबी लाइव का, और वहां पर जाके आप अमेजिंग वीडियोस देख सकते हैं और डेली लाइव स्ट्रीम देख सकते हैं। तो प्लीज जाके चेकआउट कीजिए चैनल को और बताइए कि आप शो टाइम से आए हैं। और अब शुरू करते हैं इस एपिसोड को, जहां पर हम देखते हैं अरोरा सारी बुक्स लेके आ चुकी थी और पढ़ने लगती है और नोट्स बनाती है, क्योंकि उसके पास Cleo की म्यूज की पावर थी जो एक तरह से इंस्पायर होने लग रही थी और नोट्स बना रही है गॉड्स को ढूंढने के लिए। बट तभी उसकी इंस्पिरेशन जाने लगती है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो पूरी पावर खत्म हो चुकी थी उसके पास से। और वहां पर हम देख पाते हैं कि वो एक रेस्टोरेंट में बैठी हुई है और वहां पर वेटर उसका ऑर्डर लेने आती है, क्योंकि उसने बहुत लंबे टाइम से कुछ ऑर्डर नहीं किया और जगह लेके बैठी हुई है। और हम देखते हैं यहाँ पर वो डराने की कोशिश करती है उस वेटर को, बट तब तक वहां पर पहुंच चुकी थी लिजी अरोरा के पास में, और जाने के बाद कंपेल करके भेज देती है वहां से उस वेट्रेस को और उसके पास आकर बैठ जाती है। जहां पर हम देखते हैं अरोरा क्वेश्चन था कि उनने उसको कैसे ढूंढा, और तभी साफ करती है लिजी कि उनके पास उसके कुछ हेयर्स थे जिनको लोकेटर स्पेल से ढूंढ के वो यहाँ पर आ चुकी है, और अब वो एक विच नहीं है बल्कि हेरेटिक बन चुकी है। और ये देख के अरोरा साफ करती है कि अगर उसे मारना होता तो पहले ही मार सकती थी। और यहाँ पर साफ करती है लिजी कि उसको मारने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना उसको ढंग से किसी को मारना आता है, वो तो सिर्फ एक डिस्ट्रैक्शन है। और तभी होप पीछे से आके उसकी गर्दन मोड़ती है और बोलती है कि मारने का काम तो मेरा है। और यहाँ पर होप जो कह रही थी लिजी वही फॉलो कर रही है, और ये दोनों मारने के लिए आए हैं अरोरा को और पता करने के लिए आए कि ये गॉड्स को क्यों ढूंढ रही है। और वही हम देखते हैं होप लेके आ चुकी है अरोरा को एक मोटेल के अंदर, और यहाँ पर उसे बांध के रखा हुआ है जिससे कि वो अपने आप को आजाद ना करा पाए, क्योंकि अरोरा बहुत ही ओल्ड और पावरफुल वैम्पायर है और यहाँ पर मैजिक स्पेल से उसे बांध दिया है। जहां पर हम देखते हैं लिजी को डाउट्स थे कि कहीं ना कहीं होप इसे मारना चाहती थी तो इसको अब तक जिंदा क्यों रखा है। जहां पर होप साफ कर देती है कि उसने इसे इसलिए जिंदा रखा है क्योंकि गॉड्स के बारे में इंफॉर्मेशन जानना चाहती है और वो चाहती नहीं है कि कोई भी उनके बारे में और जाने सिवाय उसके। और यहाँ पर वो मारने वाली है अरोरा को इंफॉर्मेशन पाने के बाद में, और यहाँ पर वो अकेली रहना चाहती है और उसको कोई भी पसंद नहीं है। और हम देख पाते हैं अरोरा होश में थी और इनकी सारी बातें सुन रही थी और साफ करती है कि अगर तुम अकेला ही रहना चाहती हो तो तुम लिजी के साथ में क्यों हो। और यहाँ पर हम देखते हैं उसके होश में आते ही दोनों समझ जाते हैं कि उन्हें गॉड्स के बारे में इंफॉर्मेशन इससे निकालनी पड़ेगी, जहां पर अरोरा कुछ भी बताने के लिए तैयार ही नहीं है। और यहाँ पर दोनों सोच लेते हैं कि इसको तो टॉर्चर ही करना पड़ेगा।
जहां पर हम देखते हैं लिजी को कोई इंटरेस्ट नहीं है इतना टॉर्चर करने में, सिर्फ वो आंसर पता करना चाहती है क्योंकि वो साइड है और वो किसी को हार्म नहीं करना चाहती है। हम देखते हैं यहाँ पर होप की ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ है तो बिल्कुल पागलों जैसा बिहेव करती है और यहाँ पर औरा को जिंदा जलाने की धमकी देती है। जहां पर औरा बोलती है ये सब तो मेरे भाई और मेरे बीच में होता रहता था, ट्रिस्टन को भी मैंने ऐसा कई बार पनिश किया था, उसने जब मुझे लगा कि बिट्रे किया है। और यहाँ पर हम देखते हैं अरोरा की मैजिक रिंग उतरवा लेती है होप, जहां पर हम देखते हैं लिजी ना चाहते हुए भी ये करती है क्योंकि वो साइड थी, बट उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और यहाँ पर होप पर्दे खोल देती है और यहाँ पर जलाना शुरू करती है अरोरा को जिंदा ही। और हम देखते हैं उसे बहुत ज्यादा पेन होता है और ये पेन लिजी बिल्कुल भी नहीं बर्दाश्त कर पाती है अपनी आंखों के सामने होते हुए। और वही हम देखते हैं होप इतना टॉर्चर करने के बाद रेस्ट करने दूती है ब्लैक मैजिक की, और वहां पर पापा टूंडे वाला ब्लेड बना हुआ था, जहां पर उसको पढ़कर एक वैसा ही डिवाइस बनाने की कोशिश करेगी होप टॉर्चर करने के लिए अरोरा को। और हम देखते हैं यहाँ पर लिजी नहीं चाहती उसको टॉर्चर करना क्योंकि वो बहुत ज्यादा वीक पड़ चुकी है, बट होप को कोई मतलब नहीं है। और यहाँ पर वो होप कहती है साफ लिजी से कि वो यहाँ से चली जाए तो बेटर है, उसे बोर कर रही है और इरिटेट भी, उसके प्लान में हेल्प करे या फिर अपना कोई प्लान करे, बट वो सारी इंफॉर्मेशन निकाल के रहेगी अरोरा के पास से गॉड्स के बारे में, और शायद फिर उसे मार भी दे। और हम देखते हैं लिजी के पास प्लान था उससे इंफॉर्मेशन निकलवाने का बिना उसे हार्म करे हुए। और हम देखते हैं यहाँ पर होप बोलती है ट्राई करो तुम्हारी मर्जी है, और यहाँ से लिजी चली जाती है। और वही हम देखते हैं अदर साइड के अंदर यहाँ पर पार्टी कर रहे हैं, एंजॉय करने लग रहे हैं लैंडन, अलारिक और टेड, क्योंकि उन्हें लगता है कि अब वो रियल वर्ल्ड में जा सकते हैं और जिनी उनकी तीन विश पूरी कर देगा। और हम देखते हैं जिनी साफ करता है कि वो उनकी सिर्फ तीन ही विशेष पूरी करेगा, तीनों की एक एक विशेष, और फिर भी वो खुश होते हैं चलो ये तो सही है। बट हम देखते हैं यहाँ पर लैंडन को कुछ गड़बड़ लगती है और बोलता है कि मैंने गेम खेला था उसमें भी जिनी इसी तरह से ट्रिक करता है, कोई तो गड़बड़ है इसके साथ में। और तभी हम देखते हैं कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने लगता है जो उस जिनी ने दिया था, और उसमें लिखा था साफ साफ कि तीन विशेष के बदले वो तीन सोल्स लेने वाला इन तीनों की। और यहाँ पर हम देखते हैं तीनों पीछे हटने लगते हैं क्योंकि वो अपनी आत्माएं नहीं देने वाले हैं और हमेशा हमेशा के लिए इस अदर साइड पे फंस के नहीं रहने वाले हैं। और हम देखते हैं तीनों बैठ के सोचने लगते हैं, जहां पर हमको लगता है कि कोई तो गड़बड़ कर रहा है जिन्हें इनके साथ में कुछ ट्रिक कर रहा है जिनसे इनकी आत्माओं को एब्जॉर्ब कर लेगा शायद अपने प्रॉफिट के लिए। जहां पर वो जिन्हीं पे बिल्कुल यकीन नहीं कर रहे हैं, बट तभी लैंडन बोलता है शायद ऐसा ना हो और यहाँ पर हम इस पे यकीन कर सके और यहाँ से निकल भी सके। और यहाँ पर साफ करता है टेड कि उसको तो सिर्फ पीस चाहिए, उसे वापस ह्यूमन लाइफ में नहीं जाना है। और यहाँ पर हम देखते हैं अलारिक और लैंडन जाना चाहते थे और लैंडन साफ करता है कि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है और यहाँ पर कितने टाइम से हम फंसे हुए हैं, हमको ये डील कर लेनी चाहिए। और टेड तुम्हारी विश लास्ट वाली होगी जिससे कि तुम फाइनल विश कर सको और पीस में जा सको। पहले हम ह्यूमन वर्ल्ड के अंदर चले जाएंगे क्योंकि तीन ही विशेज हैं और हम तीन हैं, हम अपने लिए एक एक विश मांग सकते हैं। और हम देखते हैं तीनों विश फाइनलाइज करके तीनों साइन करते हैं और पहुंच जाते हैं जिन के पास में, जहां पर जिन साफ करता है कि तुमने आखिरकार सोच लिया है तो मैं तुम्हारे विशेष को ग्रांट करने वाला हूं। बट तभी लैंडन का क्वेश्चन था कि बाकी यहाँ पर इतने सारे लोग पार्टी कर रहे हैं, फंसे हुए हैं, इन लोगों ने विश नहीं मांगी। और तभी साफ करता है जिनी कि हर किसी को अपनी ओल्ड लाइफ में जाने में ज्यादा इंटरेस्ट है, फेमस बनने में, रिच बनने में, और यहाँ पर कोई ढंग से कोई इकट्ठा ही नहीं कर रहा है पीस जाने के लिए। और यहाँ पर हम देख पाते हैं कहीं ना कहीं लालच एक ऐसी चीज है जो हर किसी को यहाँ पर रोके हुए थी। और वहीं जिनी इन तीनों की विश एग्री करने के लिए रेडी था और वहां पर हम देखते हैं तीनों थोड़े डरे भी हुए हैं, बट उन्हें फाइनल कर दिया है क्योंकि उन्हें अब ह्यूमन लाइफ में जाना है। और वही हम रियल वर्ल्ड के अंदर देखते हैं। पहुंच चुके हैं लैंडेंट और टेड। हम देखते हैं वो कब्रिस्तान में वहीं से उठते हैं जहां पर उनकी कब्र थी। हम देखते हैं उठने के बाद वो ढूंढने लगते हैं अलारिक को जो वहां पर नहीं था, और दोनों थोड़े कंफ्यूज हैं कि कुछ गड़बड़ तो नहीं की उस जिनी ने। बट हम देखते हैं दोनों जिंदा थे और पहुंच जाते हैं Salvatore School के अंदर। बट हम देखते हैं तभी उनके सामने जिनी आके उन्हें वॉर्न करता है कि तुम किसी भी नॉन पर्सन के सामने अभी मत जाना, वो डर सकते हैं और वो तुमको वापस जिंदा देख के कहीं ना कहीं घबरा सकते हैं कि लाइफ और डेथ है क्या रियल में। और यहाँ पर हम देखते हैं दोनों सोचने लगते हैं इसके बारे में। और यहाँ पर पूरे स्कूल के अंदर सन्नाटा छाया हुआ था और तभी गेट पे नॉक करने पे एक बच्चा बाहर आता है, बट तब तक यहाँ से जाके छुप चुका था लैंडन, क्योंकि उसे डर लगता है कि अगर लोगों को लगेगा कि इतने टाइम बाद वो वापस वो जिंदा होकर आ गया है तो कहीं ना कोई गड़बड़ ना हो जाए। और हम देखते हैं टेड बोलते हैं तुझे यकीन है उस जिन की बातों पे, और तभी साफ करता है हाँ यार कहीं ना कहीं तो यकीन है, इसलिए शायद हमको छुप छुप के ही पता करना होगा यहाँ पर हो क्या रहा है और इतने लंबे टाइम से मैं गया हूँ तो पीछे से कौन कौन सी हरकत हुई है स्कूल के अंदर। और यहाँ पर वो सोचता है कि वेड के पास से जाके पूछना इजी रहेगा क्योंकि वेड को थोड़ा बेवकूफ बनाना भी इजी है। हम देखते हैं वेड कोई और नहीं, वही मोटी परी है। और हम देख पाते हैं लैंडेंट वेड के पास जाता है जब वेड सोने लग रहा था और वेड को बोलता है कि मैं तुम्हारा इल्यूजन हूं माइंड के अंदर, शायद ड्रीम। और यहाँ पर वेड मान भी लेता है और बोलता है हाँ मैं तुम्हारे बारे में ड्रीम करता रहता हूँ कि तुम स्कूल में वापस आ जाओगे, शायद इसी वजह से मुझे इल्यूजन होने लग रहा है। और यहाँ पर हम देखते हैं सीधा अलारिक के बारे में पूछने लगता है लैंडेंट, बट तभी साफ करता है कि वो तो कोमा में है और शायद वो वापस जिंदा हो सकते हैं और उन्हीं के लिए वो विश कर रहे हैं कि वो जल्दी से स्कूल में आ जाए और सिचुएशन को संभाले, क्योंकि होप एक इविल बन चुकी है कहीं ना कहीं। और यहाँ पर लिजी अब हेरेटिक है और जोजी तो स्कूल छोड़ के जा ही चुकी है पता नहीं कहाँ, तो बहुत गड़बड़ चल रही है। और ऐसे करके लैंडेंट को सारी बातें बता देता है स्कूल के बारे में। और अब हम देखते हैं लैंडेंट और टेड को जो वापस हॉस्पिटल के अंदर आ चुके हैं, क्योंकि दोनों टेंस्ड हैं कि उनके साथ अलारिक वापस इसलिए नहीं आ पाए क्योंकि वो ढंग से मरा नहीं है, वो अभी भी लाइफ और डेथ के बीच में झूलने लग रहा है। और यहाँ पर हॉस्पिटल में आने के बाद टेड बोलता है मुझे इसको इलेक्ट्रिक शॉक देना पड़ेगा, शायद तब जग जाए। बट तभी साफ करता है लैंडेंट कि वो कोई डॉक्टर नहीं है जो ये सब करेगा, लंबे टाइम से ये कोमा में है तो शायद ये उठ जाएगा। बट तभी हम देखते हैं फेरी मॉन्स्टर यहाँ पर आ चुका है और ये देख के दोनों डरने लगते हैं, बट उनको लगता है कि गेट लॉक है तो शायद वो बच जाएंगे।
बट वो दीवार के आर पार आके दोनों के ऊपर अटैक करता है, लैंडेंट और टेड के ऊपर, शायद इसलिए क्योंकि वो मरने के बाद वापस जिंदा हो गए थे। और अब हम यहाँ देखते हैं अरोरा के पास पहुंच चुकी है लिजी और उसके पैर पे से आग बुझाने का ट्राई करती है, जहां पर हम देखते हैं अरोरा को पता नहीं यहाँ पर क्या हो रहा है, वो बहुत ज्यादा वीक पड़ चुकी है और इल्यूजन करती है कि वो ट्रिस्टन से बात कर रही है। जहां पर हम देखते हैं लिजी ने कुछ इल्यूजन किया था या ट्रिस्टन को याद करते हुए अरोरा उससे बात करने लगती है, जहां पर लिजी उससे पूछने लगती है कि वो कैसे गोड्स तक पहुंच सकते हैं और ट्राइब्रीड को मार सकते हैं। जहां पर अरोरा बताने लगती है लिजी को ट्रिस्टन समझ के कि गॉड्स रियल में होते हैं, मेरे लंबे टाइम की रिसर्च काम आ चुकी है और उस डेमी गॉड बेन ने जो बताया था उसके हिसाब से एक गॉड है जो सारे को कंट्रोल करता है और सबसे ज्यादा पावरफुल है, और वहां पर एक गॉड है जो अभी भी उठा हुआ है, उसी का तो कॉफिन हमारे पास था और यहाँ पर उनने कोई ऐसे डिवाइस बनाए थे जो किसी भी पावरफुल चीज को रोक सके उसके अंदर बंद करके। और तभी लिजी ट्रिस्टन बन के पूछती है कि ऐसा क्या हो सकता है जो गॉड्स ने ऐसा डिवाइस बनाया, और तभी अरोरा साफ करती है उसे भी इसके बारे में नहीं पता है, बट उनमें से एक बाहर निकल चुका है और वो एक लड़की है जिसका नाम वेल्कन है और वो ही हमको लेकर जाएगी उस सुप्रीम गॉड तक जिसकी पावर को यूज करके हम ट्राइब्रीड को खत्म कर सकते हैं। और अब वो रेड डॉग तो बचा नहीं है जिसको मैं यूज करके मार सकती, बट अब हमें ट्राइब्रीड से बदला लेना पड़ेगा मेरे भाई ट्रिस्टन। और हम देखते हैं ये सारी बातें सुनने के बाद समझ जाते हैं कि गॉड्स कौन है, किसको ढूंढना है। और तभी वहां पर पहुंच चुकी थी होप, और हम देखते हैं होप को देख के डरने लगती है और बोलती है ट्रिस्टन मुझे यहाँ से ले जाओ। बट तभी होप साफ करती है कि वो ट्रिस्टन नहीं है बल्कि लिजी है, और ये देख के इमोशनल होने लगती है अरोरा। बट तभी सॉरी मांगने लगती है लिजी कि उसने ना चाहते हुए भी ये किया, और तभी अरोरा साफ करती है कि उसमें उसकी कोई गलती नहीं है, उसी का कहीं ना कहीं मेंटल ब्रेकडाउन हो चुका है और वो कंट्रोल नहीं कर पाती अपने भाई को याद करते हुए। जैसे ही अलाइजा मरा था होलो के हाथों, उसकी सारी साइड लाइन खत्म हो चुकी थी उसके भाई को भी इन्वॉल्व करके, और वहां पर वो पानी के नीचे डूब रहा था बार बार, और यहाँ पर उसकी मौत हो गई और वो कुछ भी नहीं कर पाई, और यहाँ पर अब वो अकेली पड़ चुकी है और ये सोचते सोचते बहुत ज्यादा इमोशनल होने लगती है। बट हम देखते हैं होप ने पापा टूंडे वाला ब्लैक मैजिक यूज करके एक डिवाइस बनाया था जिसको यूज करने वाली है वो अरोरा के ऊपर, क्योंकि उसको सारी इन्फॉर्मेशन अब मिल चुकी है। और यहाँ पर लिजी साफ करती है तुम्हें इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है, इसे टॉर्चर करने की कोई जरूरत नहीं है। बट हम देखते हैं किसी की सुनने नहीं वाली है होप, और उसको वो मशीन मारती है और उसके अंदर छेद करते हुए अंदर चली जाती है, और जो देख के बहुत ज्यादा डिस्कस्टिंग फील होता है। अरोरा को बहुत ज्यादा पेन होता है और लिजी को बहुत बुरा लगता है। बट यहाँ पर होप के इमोशंस टर्न ऑफ हो चुके हैं, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है इन सब चीजों से। और यहाँ पर बहुत ज्यादा पेन होने लगता है अरोरा को, और यहाँ पर ये जानबूझ के किया था होप ने बदला लेने के लिए। और वही हम देखते हैं अदर साइड के अंदर यहाँ पर पटक पटक के जिन को मारने लगता है अलारिक, क्योंकि उसको रियल वर्ल्ड में नहीं भेजा। और तभी हम देखते हैं ये दोनों भी वापस आफ्टर लाइफ में आ चुके थे, क्योंकि फेरी मॉन्स्टर ने इन दोनों को वापस मार दिया था।
हम देखते हैं यहाँ पर अलारिक को समझाने का ट्राई करते हैं कि इसकी गलती नहीं है, ये पूरा लूप है, हम यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते हैं और तुम इसलिए हमारे साथ नहीं आ पाए क्योंकि तुम अभी भी जिंदा हो और बचने के चांसेस है तुम्हारे। और हम देखते हैं यहाँ पर जिनी साफ करता है कि यहाँ पर ये चल रहा है, लंबे टाइम से चल रहा है, लोग विशेष मांगते हैं, तीन विशेष कंप्लीट होती हैं और वापस मेरे अंडर काम करना शुरू करते हैं क्योंकि उनकी आत्माएं अब मेरे पास होती हैं और मेरे कहने पर वो सब कोइन इकट्ठा करते हैं जहां पर कुछ शेयर्स मुझे भी मिलते हैं, क्योंकि जब मैं रियल वर्ल्ड के अंदर था तो मैंने कई सारे लोगों की विश पूरी की बट उनने मुझे मार दिया और मैं यहाँ पर आ चुका हूँ और मेरी जो डेप्थ है कॉइन्स की वो तुमसे बहुत ज्यादा है, तो मुझे कॉइन इकट्ठा करने के लिए एक वर्क फोर्स चाहिए थी, इसीलिए मैंने पूरी स्कीम लगाई। और यहाँ पर ये तीनों भी उस स्कीम के अंदर फंस चुके हैं और यहाँ पर इनको हेल्प करनी पड़ेगी जिनी को। बट हम देखते हैं तीनों ही साफ मना करते हैं और बोलते हैं हमारे पास अभी भी दो विशेज हैं, हम इससे आराम से बाहर निकल सकते हैं। और हम देखते हैं तीनों प्लान करने लगते हैं उन लोगों से बात करने का जो इस जिनी की स्कीम में फंस चुके थे। और हम देखते हैं जिनी ना चाहते हुए भी ये कर रहा है क्योंकि उसको भी पीस चाहिए। और हम देखते हैं अलारिक अकेले में जाता है जिनी के पास बात करने के लिए। और यहाँ पर हम देखते हैं टेड और लैंडन ने सबसे बात की और पता चला कि कोई भी इसके ट्रैप से निकल नहीं पाया है और पकड़ के इसको किसी ने नहीं पीटा है, जैसा अलारिक ने पीट दिया है तो शायद और गड़बड़ हो चुकी है उनके साथ में। और यहाँ पर हम देखते हैं सेकंड विश अलारिक ने मांग ली थी कि वो चाहता है टेड वापस से नेक्रोमेंसर बन जाए और शायद उनकी हेल्प हो सके। और ये देख के टेड को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है और वापस वो सेमेट्री में आ चुके थे जहां पर टेड बहुत ज्यादा गुस्सा है और अब वो नेक्रोमेंसर में टर्न हो रहा है उनकी सेकंड विश के मुताबिक। और यहाँ पर उसे बहुत गुस्सा आ रहा है बट यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं दिखाता अलारिक को क्योंकि उसे लगता है शायद नेक्रोमेंसर ही कुछ सही कर सकता है क्योंकि वो मुर्दे में भी जान डाल सकता है और अगर उसकी पावर होगी तो शायद कुछ बेटर कर सके। वैसे नेक्रोमेंसर बहुत ज्यादा इविल है और किसी के लिए काम नहीं करता बट कहीं ना कहीं उसे यूज किया जा सकता है। और वहीं रियल वर्ल्ड के अंदर हम देख पाते हैं यहाँ पर होप टॉर्चर करने लग रही थी अरोरा को और ये बात लिजी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। उसे बताने का ट्राई करती है कि वो इतनी इविल नहीं है, वो उसकी दोस्त रह चुकी है, कुछ सिचुएशंस होती हैं चाहे उसकी ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ हो बट एक लिमिट होती है। बट हम देखते हैं यहाँ पर होप साफ करती है कि उसके लिए कोई रिमोर्स नहीं रखती है और वो चाहती है लिजी खुद मारे अरोरा को। और हम देखते हैं एक स्टेक देती है उसे मारने के लिए और हम देखते हैं लिजी ना चाहते हुए भी मारने का कोशिश करती है क्योंकि ये होप के ऑर्डर्स थे। हम देखते हैं मारने की कोशिश में वो साइड में मारती है और ये देख के होप को बिल्कुल अच्छा लगता है और साफ करती है अरोरा अगर उसे मारना है तो मार दो, उसे इतना टॉर्चर मत करो। बट हम देखते हैं पहली बार लिजी ने होप का ऑर्डर नहीं माना था, सीधा मारने के बदले उसने साइड में मारा है, मतलब कहीं ना कहीं उसका साइड बॉन्ड टूट चुका है। बट तभी होप खुद मारने का ट्राई करती है अरोरा को बट तभी गर्दन तोड़ती है लिजी उसकी और सीधा लेके जाती है अरोरा को यहाँ से बाहर उसको खोलने के बाद, क्योंकि कहीं ना कहीं उसे लगता है अरोरा मेंटली डिस्टर्ब हो चुकी है इन चीजों से और वो इतनी बुरी नहीं है जितना दिखाया जा रहा है उसे। और यहाँ से अरोरा को लेके चली जाती है। और यहाँ पर हम देखते हैं अदर साइड के अंदर यहाँ पर नेक्रोमेंसर अपने फुल पावर में आ चुका है और यहाँ पर बोलता है कि तुम दोनों को मैं टॉर्चर करने वाला हूँ और तुम कहीं नहीं जाने वाले हो।
बट हम देखते हैं साफ करता है लैंडेंट कि वो जाना भी नहीं चाहते हैं रियल वर्ल्ड में अब, और अगर वो उसे भेजेगा तो उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होगी। बट तभी नेक्रोमेंसर साफ करता है कि झूठ मत बोलो, तुम हमेशा से रियल वर्ल्ड के अंदर जाना चाहते थे और तुम चाहते हो कि अगर तुम ना करोगे तो मैं तुम्हें वहां पर भेज दूं, बट मैं इतना बेवकूफ नहीं हूं। बट तभी साफ करने लगता है लैंडेंट कि उसको रियल वर्ल्ड के बारे में पता चल चुका है कि कैसे होप ईविल बन चुकी है अपने फादर के जैसे, और यहाँ पर जोजी जा चुकी है, लिजी एक हेरेटिक बन चुकी है और पूरा स्कूल खाली हो चुका है। और यह सोचने के बाद बहुत ज्यादा टेंस्ड होने लगता है अलारिक और बोलता है तुमने पहले क्यों नहीं बताया। और यहाँ पर लेनेंट ने ये सारी बातें नहीं बताई थी और नेक्रोमेंसर की हंसी नहीं रुक रही है कि क्लाउस की बेटी बिल्कुल क्लाउस जैसी हो चुकी है, प्योर इविल। और हम देखते हैं यहाँ पर वो डील करता है कि शायद वो अलारिक को भेजने वाला है रियल वर्ल्ड के अंदर वो सब पेन देखने के लिए, बट वो लैंडेंट को नहीं भेजेगा। हम देखते हैं वो अपना मैजिक करके यहाँ से भेज देता है अलारिक को और जाने से पहले साफ करता है लैंडेंट कि कोई नहीं, आप सब कुछ संभाल लोगे, मुझे यही चाहिए था। और हम देखते हैं यहाँ से अलारिक रियल वर्ल्ड के अंदर आता है और उसको होश आने लगता है। यहाँ पर हम देखते हैं नेक्रोमेंसर की पावर थी जो कहीं ना कहीं जिनी से भी ज्यादा है। हम देखते हैं उसने जिंदा कर दिया था अलारिक को और यहाँ पर लैंडेंट के साथ वो हमेशा हमेशा के लिए इसी अदर साइड पे अटका रहेगा और उसके ऐसा ही चाहिए था टॉर्चर पेन करना लैंडेंट को। और वही नेक्रोमेंसर सीधा जिन के पास जाता है और बोलता है कि मेरी तीसरी विश है कि वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाए। और हम देखते हैं ये देख के नेक्रोमेंसर बहुत ज्यादा एक्साइटेड था, बट जिनी साफ करता है कि तुम वो तीसरी विश नहीं मांग सकते हो क्योंकि जो दूसरी विश थी उसमें साफ लिखा था अलारिक ने कि तुम नेक्रोमेंसर बन के सिर्फ अपनी पावर को यूज कर सकते हो अलारिक और लैंडेंट को वापस भेजने के लिए, और तीसरी विश सिर्फ तुम पीस मांग सकते हो और कुछ भी नहीं। और ये देख के उसे गुस्सा आने लगता है, जिनी पर अटैक करने का ट्राई करता है और यहाँ पर हंसने लग रहा है लैंडेंट क्योंकि सब कुछ अलारिक ने पहले से ही प्लान करके रखा था। हम देखते हैं यहाँ पर ड्रिंक करने लगते हैं दोनों क्योंकि वो कहीं भी अब जा नहीं सकते हैं और नेक्रोमेंसर भेजना नहीं चाहता है लैंडेंट को रियल वर्ल्ड के अंदर, तो हमेशा के लिए यहाँ पर फंस चुके हैं। और वहीं हम देख पाते हैं लिजी लेकर आ चुकी थी अरोरा को उसी रेस्टोरेंट के अंदर और उसे सॉरी बोलती है उसे पागल कहने के लिए। और हम देखते हैं अरोरा बहुत ज्यादा शांत हो चुकी थी अब तक और यहाँ पर साफ करती है लिजी कि वो भी उसी ट्रॉमा से गुजर चुकी है जिस ट्रॉमा से अरोरा गुजर रही है, अपने सिबलिंग के साथ रिलेशनशिप, लाइफ का ट्रॉमा, ये सब, और वो उसे सॉरी बोलना चाहती है। और हम देखते हैं दोनों अच्छे दोस्त बन रहे थे जहां पर एक दूसरे को माफ कर चुके हैं। हम देखते हैं यहाँ पर अरोरा चाहती है सब कुछ पहले जैसा नॉर्मल करना और यहाँ पर प्लान है लिजी के पास में अपने सिबलिंग को वापस पाने का, जहां पर वो बताती है गॉड्स के पास इतनी पावर्स है कि वो टाइम को भी पीछे लेके जा सकते हैं और वो टाइम को सही कर सकते हैं जब तुम्हारा ब्रदर ट्रिस्टन जिंदा था, या फिर होप की ह्यूमैनिटी ऑन थी, या फिर मेरी बहन मेरे साथ थी और मेरे डैड भी सही थे, तो हम किसी भी मोमेंट में जा सकते हैं अपनी लाइफ के। और ये कहने के बाद वो दोनों प्लान बनाते कि गॉड्स को ढूंढना पड़ेगा, बट लिजी साफ करती है कि वो वोल्कैन से एक बार मिल भी चुकी है और सिर्फ उसको ढूंढना बाकी है। और वहां से वो लेकर आ चुकी है एक टुकड़ा उसी कॉफिन बॉक्स का जो वोल्केन चुराने की कोशिश कर रहा था और होप से चुपचाप चुरा के लाई है, जिसको यूज करके वोल्केन तक पहुंचेंगे और उसकी हेल्प लेंगे। और यहाँ पर ये दोनों मिलके प्लान कर रहे हैं, जिसको देख के होप को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, जहां पर वो बहुत ज्यादा गिल्ट गुस्से में है। यहाँ पर हम देख पाते हो किसी इंसान को मार डालती है और अपने एंगर को कंट्रोल करने का ट्राई कर रही थी ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ होने के बाद भी, क्योंकि वो रिवेंज लेना चाहती है लिजी के साथ में भी और अरोरा के साथ में भी। और वो आ चुकी है मिस्टिक फॉल्स के अंदर। तो गाइस मिस्टिक फॉल्स में ये आ चुकी है, यहाँ पर अलारिक सोल्समैन जिंदा हो चुके हैं और यहाँ पर उनको लेने के लिए आया है वेड। हम देखते हैं हॉस्पिटल में आ चुका है और यहाँ पर हम देखते हैं अलारिक को सब कुछ सही करना पड़ेगा और होप भी टाउन के अंदर आ रही है, तो शायद कोई गड़बड़ ना हो जाए। यहीं पर एपिसोड खत्म होता है। Take care, bye bye, sayonara and tata. And guys video पे कर देना नियरली 100 प्लस लाइक, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर सकूं। तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara and tata फिर से।